हेलो एवरीवन, नमस्कार। UPSC Prelims 2022 का जीएस पेपर वन हमारे पास आ चुका है। इस पेपर को हम लोग Analysis करेंगे। Analysis की बजाय मैं Critically Analysis एक वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसके अलावा हम लोगों को कहाँ से अपने आंसर मैच करने चाहिए, नहीं बेस्ट आंसर की कौन सी है, इसके अलावा एंड में बात करेंगे ब्रीफ में cut off के बारे में। सबसे पहले इस पेपर को देखने के बाद, जैसा कि मैंने कई बार बताया, UPSC ने जो 2017 में अपना ट्रेंड चेंज किया था पेपर को लेकर, लगभग सिमिलर पैटर्न का है। और पैटर्न क्या है, पेपर को कॉम्प्लिकेटेड बनाना, कंसेप्शनल क्लैरिटी होनी बहुत ज़रूरी इस तरह के क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए। और तीसरा, UPSC नहीं चाहता कि cut off 100 क्रॉस कर जाए। इस पेपर के एंड में हम लोग डिस्कशन करेंगे cut off के बारे में भी। जैसे कि अगर आप देखेंगे पहले पार्ट में पहले 10 क्वेश्चन इकोनॉमिक्स के हैं। इकोनॉमिक्स में एक दो क्वेश्चन को छोड़ दीजिए जो मैं इजी टू मॉडरेट कैटेगरी में रखता हूँ, बाकी सब क्वेश्चन के लिए कंसेप्शनल क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। और कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपने आज पहली बार इसी पेपर में देखेंगे। जैसे यहाँ पर रैपिड फाइनेंसिंग इंस्ट्रूमेंट या रैपिड क्रेडिट फैसिलिटी है, ये इजी टू मॉडरेट है, बट इसके लिए भी आपको इन वर्ड्स के बारे में सुना ज़रूर होना चाहिए, तभी आप कर पाएंगे। तो इस तरह से आंसर आईएमएफ हो जाएगा। ये अपने आप में एक ईजी सा और नॉर्मल सा क्वेश्चन है। सेकंड, इंडियन इकोनॉमी के बारे में आपको पता होगा पिछले कई दिनों से इंडियन करेंसी की वैल्यू डेप्रिशिएट हो रही है और उसको लेकर ये एक इकोनॉमी का कंसेप्ट है, नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट या रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट, और हमारी एनसीईआरटी के अंदर भी है। तो ये क्वेश्चन तभी हम लोग सोल्व कर पाएंगे जब हमारे पास कंसेप्शनल क्लैरिटी हो या किसी टॉपिक के बारे में, किसी एक तरीके से कंसेप्ट के बारे में प्रॉपर क्लैरिटी के बाद ही ये चीज़ें अटेम्प्ट कर पाएंगे। अगर आपने नियर या रियर के बारे में नहीं पता तो ये क्वेश्चन आपसे अटेम्प्ट होने में चैलेंज आप फेस करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जैसा कि मेंशन किया गया, इंडियन इकोनॉमी के बारे में स्टेटमेंट है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है, डॉलर को कैसे सेल कर सकता है, यूएसए और यूरोपियन यूनियन का क्या इम्पैक्ट हमारे ऊपर पड़ता है, उन सबको लेकर। तो ये भी कंसेप्शनल क्लैरिटी वाला ही सवाल है ये, क्योंकि इन्फ्लेशन पिछले चार पाँच महीनों में एक ऐसा डिबेटेबल टॉपिक है जो लगातार न्यूज़ में है। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे question number four, G twenty common framework के बारे में, तो इसको लेकर भी आपको क्लेरिफिकेशन होना चाहिए कि G twenty common framework actual में है क्या। अगर आपने नहीं पढ़ा है तब आपका एक तरीके से पॉसिबिलिटी हो सकती है कि इकोनॉमी का ये क्वेश्चन भी रॉन्ग हो जाए या आप इसको अटेम्प्ट ही नहीं करें। तो ये पहले फोर क्वेश्चन को देखने के बाद आपको लगेगा कि पेपर थोड़ा सा एज यूजुअल जो डिफिकल्ट या कॉम्प्लेक्स इकोनॉमिक्स का सेक्शन वो देखने को मिलेगा। इसके अलावा इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड पर एक सवाल पूछा गया, तीन स्टेटमेंट दिया गया। Foreign own e commerce firms को लेकर, ई कॉमर्स फर्म को लेकर काफ़ी डिबेट पिछले कई दिनों से रही है, खासकर अमेजन और एक तरीके से अगर आप देखेंगे रिलायंस के बीच में डिबेट जो हुई है उसको लेकर भी करंट अफेयर्स का एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट है। बट यहाँ पर आप देखो इस तरह के जो क्वेश्चन हैं स्टेटमेंट को लेकर, तो आपको क्लैरिटी क्लैरिटी या क्लैरिफिकेशन अपने आप में होना पड़ेगा कि ये आप जो अटेम्प्ट कर रहे हैं, जो आप रीड कर रहे हैं, वो एक्चुअल में ही आप इस तरह की चीज़ें आपने पढ़ी है और आप उसमें श्योर शॉर्ट है, राइट। इसके अलावा रियल सेक्टर कौन से होते हैं इकोनॉमी में, उनकी एक्टिविटी को लेकर यहाँ पर स्टेटमेंट दी गई है। इसी तरीके से टर्म्स है इनडायरेक्ट ट्रांसफ़र, यानी कुछ टर्म्स रिलेटेड भी इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी कि इनडायरेक्ट ट्रांसफ़र बेसिकली होता क्या है, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको देखने को मिलेगी इसमें इकोनॉमी के सेक्शन में। इसी तरीके से एक्सपेंडिचर क्या होता है कंपनी के, राइट। इसके अलावा इंडियन इकोनॉमी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी है, जैसे फाइनेंशियल सेविंग और गवर्नमेंट बोरोविंग को लेकर, या डेटेड सिक्योरिटीज़ क्या है। और इसी तरीके से एंड में ये टोटल टेन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ओवरऑल इकोनॉमिक्स का जो सेक्शन है वो चैलेंजिंग सेक्शन है। अगर आप इकोनॉमिक ऑनर या इकोनॉमिक्स में बहुत अच्छे हैं तब भी आपको इन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने में प्रॉब्लम आई होगी। आप यहाँ बाहर बैठ के जब हम डिस्कशन कर रहे हैं, ये बहुत ईजी और कंफर्टेबल पोजीशन होती है। एग्जामिनेशन हॉल में इसको अटैम्प्ट करना डेफिनेटली चैलेंजिंग है, राइट। इसके बाद बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन या पॉलिटी को लेकर। जैसे कि पहला क्वेश्चन इन्होंने बताया ओवरऑल ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में है, और यहाँ पर ये बताया गया आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, लेकिन आपने एच एन सान्याल कमेटी के बारे में शायद ही पढ़ा हो। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है पनिश कर सकती है। कॉन्स्टिट्यूशन डिफाइन करता है contempt of civil contempt and criminal contempt को लेकर, ये आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, ये अपने आप में डिफ़िकल्ट है। और ये क्वेश्चन अगर आप देखें पॉलिटी ओवरऑल तो ठीक ठाक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पॉलिटी में भी एक दो क्वेश्चन को लेकर क्लैरिफिकेशन होना चाहिए। अगर क्लैरिफिकेशन नहीं है तो डेफिनेटली ये चैलेंजिंग है। हो सकता है ये सही हो, आधा गलत दे रखा हो, कमेटी दूसरी हो, तो ये क्वेश्चन आप देखेंगे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट और चैलेंजिंग कैटेगरी में है। इसी तरीके से यहाँ पर कुछ दो स्टेटमेंट दी गई लीगल फर्म को लेकर, लॉ ऑफिसर को लेकर, और ये भी थोड़ा सा चैलेंजिंग है क्योंकि इस तरह की जो वर्ड्स, इस तरह के जो टॉपिक्स है जनरली एम लक्ष्मीकांत या हमारी एन सी आर टीज़ के अंदर नहीं है, तो ये डेफिनेटली एक चैलेंजिंग क्वेश्चन है। पॉलिटी के एक दो क्वेश्चन जो आपको चैलेंजिंग नज़र आएंगे। इसके बाद बिल के प्रोसीजर को लेकर पार्लियामेंट में जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए जो बिल होता है उसका क्या प्रोसीजर होता है। आपने अगर ये पढ़ा तो ये ईजी क्वेश्चन, कोई डिफिकल्ट आपको नहीं होगा। इसी तरीके से मिनिस्टर्स के टाइप्स के बारे में बताया गया है, ये भी ईजी क्वेश्चन है, ये भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिए, कई बार वर्ड्स के अंदर गेम जो खेलते हैं डिप्टी मिनिस्टर इस तरह के वर्ड्स में, तो उनको लेकर थोड़ा कन्फ्यूजन हो सकता है। एक्सक्लूसिव पावर क्या है लोकसभा की, ये भी ईजी क्वेश्चन है। एंटी डिफेक्शन लॉज के बारे में बताया गया, ये भी ईजी क्वेश्चन है। तो ये कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। एंटी डिफेक्शन काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था। अब मैं आपको बताता हूँ, अभी वेस्ट बंगाल के केस में आ, कुछ एमएलए जो है दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को समर्थन दिया था, इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में टॉपिक था। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया और सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में मेंशन किया गया, ये भी इजी क्वेश्चन है, हालांकि इसमें थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन हो सकता है स्टेटमेंट नंबर वन में। रिट पिटिशन के बारे में अगर आपको पांच इंपॉर्टेंट रिट के बारे में पता है तो डेफिनेटली आप अटेम्प्ट कर लें, कोई आपको प्रॉब्लम इसमें नहीं होगी। इसके अलावा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था पिछले साल, तो इसको लेकर एक क्वेश्चन पूछा गया है। ये भी अगर आप, आप एक, एक तरीके से अगर आपने पढ़ा होगा तो ये इजीली क्वेश्चन आप अटैम्प्ट कर पाएंगे। इसके अलावा डिप्टी स्पीकर के बारे में स्टेटमेंट है। पॉलिटी में ओवरऑल जो क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन जो पूछे गए हैं अभी तक, उन दस क्वेश्चन में एक दो स्टार्टिंग के क्वेश्चन को छोड़ दें, बाकी क्वेश्चन इजी टू मॉडरेट है, ज़्यादा डिफिकल्टीज आपको नहीं होनी चाहिए। इकोनॉमिक्स का पोर्शन में एक दो को छोड़ के आपको सब में चैलेंजिंग और डिफिकल्टी हुई होगी। इसके अलावा ज्योग्राफी एनवायरनमेंट को लेकर जो क्वेश्चन आए हैं, ज्योग्राफी में पहला जो क्वेश्चन है कि नाइट्रस ऑक्साइड और मेथेन इस तरह की चीज़ें जो है किस कॉमन क्रॉप्स में होते हैं, तो ये एक ईजी है। सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन को लेकर एक टॉपिक है, ये करंट अफेयर और एक तरीके से मॉडर्न टेक्नोलॉजी या एग्रीकल्चर को लेकर क्वेश्चन पूछा गया, ये भी मैं डिफ़िकल्ट कैटेगरी में नहीं करता, नॉर्मल सा क्वेश्चन है। इसके बाद ये डेफिनेटली एक चैलेंजिंग है। वेस्टर्न अफ्रीका एक कौन सी ऐसी लेक है जो ड्राई है और डेजर्ट के अंदर टर्न हो रही है, बदल रही है, तो ये यहाँ पर आप मेंशन करेंगे। वेस्टर्न अफ्रीका, आपको यहाँ पर क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको पता होगा तभी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे, अदरवाइज़ इसमें गलत होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी। इसके अलावा गंडीकोटा कैनियन के बारे में पूछा गया कि साउथ इंडिया के अंदर क्रिएट किया जाता है, कौन सी रिवर के द्वारा क्रिएट किया जाता है, उसको लेकर सवाल पूछा गया, ठीक है। इसके अलावा ट्वेंटी फाइव नंबर जैसे क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट पीक्स के बारे में पूछा गया। फॉर एग्जांपल नामचा बरुआ है, नामचा बरुआ आपको पता होगा ईस्टर्न हिमालय में है, तो ये गलत हो जाएगा। गढ़वाल हिमालय उत्तराखंड वाला रीजन आता है, पहला गलत है, ठीक है। नंदा देवी कुमायूं में ये ठीक है, आपको हो सकता है कन्फ्यूजन हो, लेकिन नोकरेक जो है ये बेसिकली कहाँ पर आता है, सिक्किम हिमालय के अंदर, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट श्योर है। तो सेकंड और थर्ड का कोई कंपेयर नहीं है, तो केवल थर्ड वाला सही हो जाएगा, यानी एलिमिनेट आप कर सकते हैं, एक और दो को एलिमिनेट कर दीजिए, थर्ड ऑटोमेटिक आ जाएगा। लेवेंट एक एरिया है जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, और लेवेंट बेसिकली ये हाइड्रोकार्बन के लिए बहुत पॉपुलर है, जो ईस्टर्न मेडिटेरियन का जो एरिया है ये इसके अंदर आता है, ठीक है, ये वाला स्टेटमेंट सही हो जाएगी।
अफगानिस्तान से कौन कौन सी कंट्री बाउंड्री शेयर करती है या नहीं करती है, अफगानिस्तान को लेकर हमने कई बार मैप के अंदर डिस्कशन किया जब हम अफगानिस्तान के बारे में पढ़ते हैं। तो अफगानिस्तान में आपको पता होगा अजेरबैजान बाउंड्री शेयर नहीं करता, तो एक को आप कट कर दीजिए, ऑटोमेटिकली आंसर आपका ये निकल कर आ जाएगा, आपको पता हो या नहीं पता हो। इसके अलावा जैसे मोनेजाइट्स के बारे में मेंशन किया गया कि मोनेजाइट्स रेयर अर्थ है, थोरियम इसके अंदर होता है, entire Indian state coastal state में, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी थर्ड वाली, और थर्ड वाली को अगर आप कट करेंगे तो बी ऑप्शन ऑटोमेटिकली आपके सामने होगा, राइट। इसके अलावा नॉर्थर्न हेमिस्फेयर में लॉन्गेस्ट डे कौन सा होता है, तो second half of the month of June, twenty first June को आ, होता है। इसके अलावा वेटलैंड रिजर्व रिजर्वर के बारे में होकेरा जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर में पहला गलत है, रेणुका वेटलैंड ठीक है, रुद्र सागर ठीक है, सिस्टम कोटा जो है ये एक तरीके से केरला के अंदर है, तो दो पेयर सही है। ये एक नया ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा। जनरली क्या होता था, पहले कोडिंग में आते थे वन और टू सही है, वन और थ्री सही है, लेकिन ये वाला नया कंसेप्ट इस बार के पेपर में है, पेयर्स कौन से सही है। इसमें दिक्कत क्या आती है, आप कोडिंग में थोड़ा इजी हो जाता है आपको अटैम्प्ट करना, लेकिन इसमें आपको अगर चारों की नॉलेज नहीं है तब एक तरीके से आपके लिए कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। और ये कई क्वेश्चन ऐसे आए हैं, पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे हैं जो इस तरीके से पेयर्स में डिवाइड किया गया है। तो ज्योग्राफी के ओवरऑल क्वेश्चन जो है वो ईजी क्वेश्चन में की कैटेगरी में रखता हूँ, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है ज्योग्राफी के। पॉलिटी के, इकोनॉमिक्स के और ज्योग्राफी के तीन सेक्शन हमने देखे। इसके बाद साइंस एंड टेक्नोलॉजी एक ऐसा टॉपिक जिसमें डेफिनेटली चैलेंजिंग टॉपिक है, जैसे कि यहाँ पर ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म कौन कौन से है, तो इसके बारे में कंफ्यूजन हो सकता है, हाई प्रोबेबिलिटी कि इनमें से कौन कौन से ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म है, वेब 3.0 क्या है, राइट, ये थोड़ा सा चैलेंजिंग है। Software as a service SaaS करके एक टॉपिक दिया गया है, या फ्रैक्शनल ऑर्बिट ऑर्बिटल बॉम्बार्डमेंट सिस्टम क्या है, राइट। इसके अलावा क्यूबिट क्या है, क्यूबिट, हालांकि ये थोड़ा इजी क्वेश्चन है क्वांटम कंप्यूटिंग वाला, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में लो शॉर्ट रेंज कौन कौन सी है, ये इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट रेंज अगर आप देखेंगे लॉन्ग रेंज में तो रेडियो फ्रिक्वेंसी ये लॉन्ग रेंज के अंदर आई है, तो ये ऑटोमेटिकली भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं। वन एंड थर्ड। बायोफिल्म्स के बारे में आपको पता होना चाहिए तभी आप इसको अटैम्प्ट कर पाएंगे। आ, ये ये अपने आप में एक चैलेंजिंग है। प्रोबायोटिक्स क्या होते हैं, राइट। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेकर पूछा गया, हालांकि ये थोड़ा इजी है, तीनों के तीनों सही है कि कोविड नाइन्टीन नाइनटीन में सीरम इंस्टीट्यूट ने कोविशील्ड बनाई, स्पुतनिक ने वेक्टर बेस्ड प्लेटफॉर्म कोवैक्सीन ने इनएक्टिवेटेड पैथोजन बेस्ड वायरस वैक्सीन बनाई, ये तीनों के तीनों सही है। देखो यहाँ पर अगर आप देखेंगे सोलर फ्लेयर के बारे में न्यूज़ देखने को मिला, और सोलर फ्लेयर को लेकर इन्होंने सात स्टेटमेंट दिए हैं, और अगर एक भी गलती से आपकी क्लैरिफिकेशन नहीं है तो गलत हो सकता है। जनरली इतने स्टेटमेंट के बाद ये होता है कि वो सारे सही होते हैं, लेकिन हर केस में ऐसा नहीं है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अगर दस क्वेश्चन पूछे हैं, दस में से आप देखेंगे छः से सात क्वेश्चन आपके लिए डिफ़िकल्ट और चैलेंजिंग कैटेगरी के अंदर है। एक दो क्वेश्चन ईजी और एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन आप उसको मिक्स वेरिएंट के अंदर रख सकते हैं। तो ये है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यहाँ पर हालचाल। इसके बाद फिर एनवायरनमेंट आ जाता है कि क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर क्या है, ये आप कर पाएंगे। हालांकि इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर है क्या। तो ये कोई कमेटी नहीं है, कोई विंग नहीं है, बल्कि एक डाटाबेस जो है क्रिएट करता है। तो ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। इसके बाद तीन ऐसी स्टेटमेंट, द क्लाइमेट ग्रुप क्या है, ई पी हंड्रेड क्या है और ई पी हंड्रेड, ये जो वर्ड्स इस्तेमाल किए गए, आप नीचे कमेंट करना कि आपने ये जो वर्ड्स हैं यहाँ पर मेंशन किए गए हैं, क्या आप कभी सुने हैं या कभी किसी बुकलेट में एक्चुअल में पढ़े हैं। ऐसे नहीं मतलब तुक्का नहीं मारना है, प्रैक्टिकली बताना। ये, ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा चैलेंजिंग है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि रेन फॉरेस्ट के बारे में बताया गया कि वेटलैंड का क्या इंपॉर्टेंट रोल होता है, रेन फॉरेस्ट की कंपेयर किया गया। एयर क्वालिटी गाइडलाइंस WHO क्या है जो पिछले साल ही अपडेट करी थी, उसके बारे में स्टेटमेंट है। एक वर्ड यहाँ पर यूज़ किया है गुच्ची करके, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा पॉलीथिलीन टेरेफेथलेट के बारे में स्टेटमेंट दिया गया है, ये भी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा देखो मैंने अभी बताया था जब हम सोलर फ्लेयर का एक क्वेश्चन देख रहे थे, यहाँ पर नाइट्रोजन फिक्सिंग प्लांट्स के बारे में मेंशन किया गया, इनमें से कौन कौन से सही है। जनरली इतने स्टेटमेंट के बाद सारे सही होते हैं, बट इसमें ऐसा नहीं है। जैसे अमरनाथ वाला कट हो जाएगा, सेकंड वाला ऑप्शन जहाँ जहाँ है वो कट हो जाएगा, ये वाला ये वाला, केवल वन थ्री फोर इसके अंदर आता है। तो ये आपको पता होना चाहिए तभी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। बायोरॉक टेक्नोलॉजी, ये restoration of damage coral reef होता है। और लास्ट क्वेश्चन है मियावाकी मेथड, ये जापान के बहुत पॉपुलर एक पर्सन है और उन्होंने मिनी फॉरेस्ट अर्बन एरियाज़ के अंदर कैसे क्रिएट कर सकते हैं इसको लेकर एक अपना रिसर्च किया था। एनवायरनमेंट के क्वेश्चन को आप ऑब्जर्व करोगे तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं कि एनवायरनमेंट के अंदर जितने भी सवाल पूछे गए हैं, एक, एक क्वेश्चन यहाँ पर इनमें से कौन सा बर्ड नहीं है। तो एनवायरनमेंट में मिक्स सा एक पैटर्न आपको नज़र आएगा। कुछ क्वेश्चन नॉर्मल है, मतलब इजी आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, कुछ क्वेश्चन मिक्स है, मतलब इजी टू लेकर मॉडरेट है, और कुछ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। अगर आपको उसके बारे में नहीं पता है, उसके बारे में ऑब्जर्वेशन नहीं है, तब उस तरह के क्वेश्चन आपको गलत लगेंगे या उसमें पॉसिबिलिटी की रॉन्ग। जैसे मियावाकी मेथड है, इसमें जिसको जिसने नहीं पढ़ा है और अटैम्प्ट करके आया है तो उसके लिए डेफिनेटली हो सकता है कि क्वेश्चन पूरा का पूरा गलत हो जाए। बायोरॉक टेक्नोलॉजी के बारे में अगर आपने बेसिक आइडिया नहीं है तो गलत हो सकता है। इसमें बहुत सारे हो सकते हैं कि सारे के सारे टिक करके आ गए हो, तो ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा कि रॉन्ग हो सकता है।
इसके बाद बात करेंगे हिस्ट्री का जो पोर्शन है, यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में जो रिजर्व और ट्रांसफ़र सब्जेक्ट्स उनको लेकर क्वेश्चन है। फिनाम मेडाइवल इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चन है। मैं इसका आंसर ढूंढ रहा था लेकिन मुझे आ, मिला नहीं है, और मुझे जहाँ तक लगता है कि ये किसी क्लोथ के बारे में है। I am not sure about this answer. Medieval India को लेकर पहले ये होता था मेडाइवल इंडिया से बहुत कम सवाल पूछते थे, एंशिएंट इंडिया से बहुत कम सवाल पूछते थे, बट अभी यहाँ पर सवाल पूछने लगे हैं, तो ये अपने आप में नए तरह के क्वेश्चन है। इसके अलावा इन फ्रीडम फाइटर्स के बारे में पूछा गया कि इनसे गदर पार्टी से कौन से एसोसिएटेड है, यानी थोड़ा सा फैक्चुअल पेपर इस पार्ट में भी आपको, तो ये वाला क्वेश्चन अगर आप श्योर है तो आपका हंड्रेड परसेंट सही होगा, और नहीं श्योर है अटैम्प्ट किया तो हो सकता है कि गलत हो जाए। गदर पार्टी के बारे में कौन कौन से एसोसिएट थे, ये अपने आप में इंटरेस्टिंग है। और मैंने एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जो हिस्ट्री में देखने को मिली, पेपर हिस्ट्री का जो पोर्शन है वो डिफ़िकल्ट है, और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में भी रेयर और अनसीन जो हीरोज़ उनके लेकर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। जैसे जोगेश चंद्र चटर्जी, इनके बारे में शायद ही आपने इंडियन हिस्ट्री में पढ़ा होगा, तो ये अपने आप में इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसके अलावा यहाँ पर क्रिप्स मिशन के बारे में है, ये अटैम्प्ट कर सकते हैं अगर आप इजीली आपने पढ़ा होगा। इंडियन हिस्ट्री में कौन से जैन टेक्स्ट है, अगर आपको केवल ये वाला पता हो, अवदान सकता सातका करके दिया गया, ये आप एलिमिनेट कर सकते हैं अगर आपका ये श्योर है, आप इसको एलिमिनेट कर दीजिए अपने आप में, यानी जहाँ पर थ्री होगा, जहाँ पर भी थ्री होगा वो कट हो जाएगा, ट्वेंटी फोर इसमें आंसर आ जाएगा, लेकिन आपको उसके लिए पता होना चाहिए। इसके बाद हिस्टोरिकल पर्सन से रिलेटेड जो सवाल पूछा गया, जैसे आर्य देवा, ये बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, दिग्नाग बुद्धिस्ट है, नाथू मणि एक तरीके से वैष्णव स्कॉलर है, तो इसमें केवल दो पेयर सही हैं, ठीक है। इंडियन हिस्ट्री में मंगोल इन्वेजन को लेकर स्टेटमेंट दी गई है, स्टेटमेंट को लेकर क्लेरिफिकेशन होना ज़रूरी है, अदरवाइज ये स्टेटमेंट में आपको फंसा सकते हैं। एक और वर्ड यूज़ किया गया कुलाद्रान, ये भी मुझे नहीं मिला कि इसका एक्चुअल में कहाँ पर मतलब है, और अगर आप में से किसी को पता हो तो नीचे ज़रूर कमेंट करना। कई बार क्या होता है, आप कितने भी बड़े स्पेशलिस्ट क्यों ना हो जाओ, कई क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो कि चैलेंजिंग है। डच के बारे में यहाँ पर एक स्टेट स्टेटमेंट है, और कौटिल्य की अर्थशास्त्र के बारे में भी स्टेटमेंट है। ओवरऑल इंडियन हिस्ट्री में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो कॉम्बिनेशन है ईजी, मॉडरेट और डिफ़िकल्ट का। मॉडरेट उनको जहाँ पर आपको कन्फ्यूजन हो, आपको कुछ स्टेटमेंट समझ में आ रही, कुछ में कन्फ्यूजन हो रहा है, तो ये एक तरीके से क्राइटेरिया है। अगेन इकोनॉमी के और मिक्स टाइप के क्वेश्चन, जैसे यूएस फेडरल रिजर्व के बारे में कुछ स्टेटमेंट है, और इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिला, जैसे टी प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन कौन से है। ये आपने आज तक असम के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन इन्होंने असम का ऑप्शन नहीं रखा, तो इसमें आंध्र प्रदेश नहीं आएगा, त्रिपुरा नहीं आएगा, केरला और हिमाचल प्रदेश इनमें होता है। तो ये ऑफिशियल डेटा को हमेशा यूज़ करिए, इसमें दो पेयर सही हो जाएंगे, ठीक है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को लेकर क्वेश्चन, जैसे क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को सेबी भी एक तरीके से रेगुलेट करती है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। तो कुछ चीज़ें जो एलिमिनेशन से निकल रही है। बैंक बोर्ड ऑफ ब्यूरो के, सॉरी बैंक बोर्ड ब्यूरो के जो चेयरमैन होते हैं वो आरबीआई गवर्नर होते हैं, ये स्टेटमेंट गलत है, तो ऑटोमेटिकली सेकंड एंड थर्ड हो रहा है। कुछ चीज़ें आपको ईजिली आप इसमें कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप एलिमिनेट करते हैं प्रॉपर वे में, ठीक है। तो कन्वर्टेबल बॉन्ड्स क्या है उसको लेकर एक क्वेश्चन पूछा गया। भारत कौन कौन से ग्रुप का मेंबर है, तीनों का मेंबर है, Asian infrastructure investment bank, missile technology control regime और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। मैंने थोड़े दिन पहले जब हम द हिंदू डिस्कशन कर रहे थे, मैंने बताया था कि आप जिन जिन कंट्री में इंडिया एज ए मेंबर, जिन जिन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंडिया मेंबर है वो ज़रूर आप ध्यान रखें, उसको लेकर सवाल हो सकता है, तो ये आपको देखने को मिलेगा। वियतनाम के बारे में सवाल पूछा गया, ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग है। सरप्राइजिंग इसलिए कि वियतनाम के बारे में क्वेश्चन जो पूछा गया है, अगर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन नहीं होगी तो आप इसमें गलत हो सकते हैं वियतनाम वाले क्वेश्चन में। तो ये थोड़ा सा मुझे अजीब सा लगा सवाल इनका पूछने का जो तरीका था। खैर जो भी हो, इन्होंने पूछा है। इसके अलावा इन्फ्लेशन और स्टेबिलिटी को कंट्रोल करने रिस्पॉन्सिबिलिटी आरबीआई की बहुत इंपॉर्टेंट है। एनएफटी के बारे में, नॉन फंजिबल टोकन्स के बारे में एक क्वेश्चन, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था और I think ये रिपीट मोड पे एक सवाल कहीं ना कहीं पूछा गया इससे पहले भी। इसके अलावा रिजर्वियर्स और स्टेट को पेयर बताया गया है कौन कौन से सही है, ठीक है। तो इसमें जैसे गांधी सागर बिल्कुल सही है, ये गलत है, ये गलत है, सेकेंड और थर्ड गलत है, और घाट प्रभा ये भी गलत है। तो इसमें जो सही आ जाएगा केवल एक पेयर इसका सही है, यानी एक वाला स्टेटमेंट सही हो जाएगा। इसके अलावा लेबर लॉज को के बारे में आपने ज़रूर पढ़ा होगा कि उनको यूनिफाइड किया गया, चार इंपॉर्टेंट लेबर लॉज के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन किया गया। और उसके बाद यहाँ पर एक सवाल इसको लेकर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट, क्लोजर, रिट्रेंचमेंट और ले ऑफ इन फैक्ट्रीज, इसको लेकर कौन कंपाइल करता है इन्फॉर्मेशन, ये अपने आप में इंटरेस्टिंग है। तो मे बी इसका आंसर या तो सी हो सकता है या डी हो सकता है, लेबर ब्यूरो हो सकता है, national technical man power information system, दोनों हो सकते हैं। क्लेरिफिकेशन डेफिनेटली ज़रूरी है। कोल कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन को लेकर यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग सवाल है, तो ये थोड़ा सा चैलेंजिंग आपके लिए सवाल हो सकता है। इसके अलावा फिफ्थ शेड्यूल के बारे में ये इजी क्वेश्चन, कोई डिफिकल्ट नहीं है। इसके अलावा Indian sanitation coalition, national institute of urban affair, थोड़ा सा complicated question. Environment protection act के बारे में सवाल जो है वो national central ground water authority इसका आंसर आ जाएगा, तो ये इजी सा क्वेश्चन है। यूनाइटेड नेशन क्रेडेंशियल कमेटी, ये आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि इसके बारे में एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको यूनाइटेड नेशन की इसी वेबसाइट के ऊपर देखने को मिलेगी।
पोलर कोड क्या है? Basically safety for ships operating in polar water को लेकर एक इंपॉर्टेंट है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के बारे में बताया गया, तीनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। टी बोर्ड ऑफ इंडिया, ये इसके बारे में स्टेटमेंट है। जैसे अगर आपको पता एग्जैक्टली ये गलत हो जाएगा, कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंडर आएगा। टी बोर्ड का जो हेड ऑफिस है वो कोलकाता के अंदर, तो वन एंड फोर्थ इसके अंदर सही हो जाएंगी। ग्रीन वॉशिंग वाला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिकली जो कंपनी अपने आप को बताती है इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट साउंड करती है, बट ये फेक एक तरीके से इंप्रेशन क्रिएट करती है। तो अगर आप इस पार्ट में देखेंगे जो मिक्स क्वेश्चन है, इसमें भी मिक्स है, यानी कुछ क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है, कुछ क्वेश्चन डिफिकल्ट कैटेगरी के अंदर है जिसमें आप रॉन्ग एक तरीके से हो सकता है आपने अटैम्प्ट करे हों। इसके अलावा हाई क्लाउड और लो क्लाउड्स के बारे में एक सवाल है। ये एक इंटरेस्टिंग और चैलेंजिंग क्वेश्चन एक और मैं आपको बताता हूँ। जैसे बीडी बीडी करके एक रेफ्यूजी सेटलमेंट है, हो सकता आपने पढ़ा हो, हो सकता आपने ना पढ़ा हो, ये नॉर्थ वेस्टर्न कीनिया में नहीं है, ये गलत हो जाएगा, तो पहला यहाँ पर गलत है। Some people who fled from South Sudan civil war live in Bidi Bidi, ये इंपॉर्टेंट है, ये ठीक है सेकंड स्टेटमेंट, और थर्ड स्टेटमेंट भी सही है, टू एंड थर्ड इसके अंदर सही हो जाएंगे। इसके बाद एक सवाल पूछा गया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ तुर्किक स्टेट्स से रिलेटेड, इनमें से कौन कौन से मेंबर है, तो इसमें आर्मेनिया नहीं होगा, क्रोएशिया रोमानिया नहीं होगा, तो इसमें सेकंड और फिफ्थ का जो ऑप्शन होगा ये सही हो जाएगा। ये थोड़ा सा नया और चैलेंजिंग क्वेश्चन, इस तरह के सवाल जनरली पूछे नहीं जाते हैं। इसके बाद गुजरात के अंदर सबसे बड़ा सोलर पार्क है, ये गलत है, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट ये कट जाएगा, ये कट जाएगा। केरला के अंदर एक एयरपोर्ट जो है fully solar power international airport है, कोची वाला, ये सही है। गोवा के अंदर largest floating solar photovoltaic project है, ये गलत है, तो इसमें केवल सेकंड सही हो जाएगा। इसके अलावा United Nation Convention of Law of Sea के बारे में स्टेटमेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार आपने साउथ चाइना सी को लेकर ये पढ़ा होगा, ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स की बाउंड्री क्या होती है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स को लेकर एक सवाल है। तो ओवरऑल ये वाला जो पार्ट है इसमें भी मिक्स टाइप के क्वेश्चन है, ये दो तीन क्वेश्चन आपके लिए नए होंगे और डेफिनेटली थोड़ा सा चैलेंजिंग आपके लिए रहे होंगे। सेनकाकू आइलैंड के बारे में बताया गया, इसमें बेसिकली ये आंसर सही हो जाएगा, चाइना और जापान के बीच में डिस्प्यूट है और ईस्ट चाइना सी के आसपास ये पड़ता है, तो ये पॉसिबिलिटी सही होने की। इसके अलावा यहाँ पर इम्पोर्टेंटली डिस्कशन किया गया है चाड, गिनी, लेबनान और ट्यूनिशिया के बारे में कि क्यों इम्पोर्टेंटली ये कंट्री न्यूज़ में और क्या इसकी वजह से सही है। तो यहाँ पर चाड में परमानेंट मिलिट्री बेस है चाइना का, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। लेबनान वाला बिल्कुल सही है। ट्यूनिशिया जो है suspension of parliament by president, इसको लेकर न्यूज़ में। गिनी, तो यहाँ पर आप देखोगे पिछले एक साल में जो अफ्रीकन और वेस्टर्न एशियन कंट्री न्यूज़ में रही है उनको लेकर पर्टिकुलर स्टेटमेंट कोई बेस पर सवाल है, तो ये बिल्कुल क्लैरिफिकेशन आपका होना चाहिए। अगर आपका एक भी रॉन्ग या एक तरीके से आपने ऐसा जजमेंट लिया कि आपका सही होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो आप इसमें गलती कर सकते हो और आपका ये अटैम्प्ट या आपका जो क्वेश्चन है ये रॉन्ग हो सकता है। पेयर को लेकर सवाल पूछा गया, आ, ये सेम पेयर को लेकर क्वेश्चन है कि इनमें से आप मैथ करिए कौन कौन से सही हैं, ठीक है। ये वाला पहले ही पूछा था कैटलोनिया को लेकर, स्पेन के अंदर है, तो ये गलत हो जाएगा। इसके अलावा एक सही है, दो सही है, ये वाला भी गलत है, तो फर्स्ट एंड सेकंड इनमें केवल दो पेयर सही हो जाएंगे, बाकी सारे गलत हैं। वाइल्ड लाइफ ऑफ इंडिया के बारे में पूछा गया और कल्टीवेटर ऑफ फंगी के बारे में पूछा गया। ये वाला जो पार्ट है ये डेफिनेटली इसको मैं मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट कैटेगरी के अंदर रखूँगा, क्योंकि इनको आप तब तक अटैम्प्ट नहीं कर पाएंगे जब तक आप हंड्रेड एंड वन परसेंट श्योर ना हो। और ये जो पेयर वाला कंसेप्ट पूछा गया UPSC नहीं, ये डेफिनेटली एक चैलेंजिंग है। इसके अलावा इसी तरीके से आप देखिए फैक्चुअल क्वेश्चन में आप श्योर नहीं है तो अटैम्प्ट नहीं कर पाएंगे। जैसे धोली जो है वो उड़ीसा के अंदर है, आ, यहाँ पर जोगाड़ा करके एक वर्ड वर्ड मेंशन किया गया, ये मध्य प्रदेश के अंदर है, लेकिन ऐसा ये स्टेटमेंट गलत है। कलसी को लेकर भी, यानी ये दो तो डेफिनेटली रॉन्ग है और ये दोनों बिल्कुल सही है। तो इसको लेकर आपका फैक्चुअल क्लेरिफिकेशन होना ज़रूरी है, ठीक है। तो इसमें वन टू पेयर करेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा किंग पूछेंगे कौन कौन से सही है, तो उसको लेकर मैं क्वेश्चन है, तो इसमें नानुक बिल्कुल सही है, ये गलत है, नागभट्ट ठीक है, भोज गलत हो जाएंगे, केवल दो इसमें सही हो जाएंगे ये वाला। इसके अलावा संगम लिटरेचर के बारे में क्वेश्चन स्टेटमेंट दिया गया कि कौन से इसमें सही है कौन से गलत है। योग वशिष्ठ के बारे में आपने शायद पढ़ा कि नहीं पढ़ा है, क्योंकि ये एनसीईआरटी या किसी मेडिवल इंडियन हिस्ट्री की बुक में बहुत ज़्यादा डिटेल से नहीं है। निज़ामुद्दीन पानीपति के बारे में बहुत ज़्यादा आपको नहीं पढ़ा होगा, तो इसका आंसर तो वैसे अकबर होगा। अकबर और जहांगीर दोनों के टाइम पीरियड पे इस तरह के ट्रांसलेशन हुए हैं, बट ये डेफिनेटली एक चैलेंजिंग है। जैसे इन्होंने अटैम्प्ट कर रखा तो ये एक तुक्का है, ये अगर दो तीन बार टिक हो रहे तो डेफिनेटली एक गेस किया गया है। इसके अलावा अभी दो इम्पोर्टेंट, एक तो रामानुज के जो स्टेच्यू है उसको इनोग्रेट किया गया था और दूसरा circuit house near Somnath temple इसको इनोग्रेट किया गया था, उसको लेकर डायरेक्ट सवाल इन्होंने पूछे हैं। बी सेल और टी सेल का क्या रोल है। इसके अलावा नैनो पार्टिकल के बारे में क्वेश्चन हो गया, इसके अलावा डीएनए बारकोडिंग के बारे में क्वेश्चन हो गया, या फिर एसिड रेन के बारे में क्वेश्चन हो गया, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ओवरऑल आप देखेंगे इसमें इजी टू मॉडरेट और कुछ क्वेश्चन मॉडरेट टू डिफिकल्ट, और उनमें से बहुत सारे जो है वो डिफिकल्ट कैटेगरी के अंदर है। अब बात करते हैं इसका जो सही सॉल्यूशन है, यानी आप अपने आंसर कहाँ से मैच करेंगे उसको लेकर मैं बता दूं। आप इवनिंग में बायजूस का एनालिसिस आएगा, वहाँ से अपने आंसर मैच करेंगे। इसके अलावा विजन आईएएस से आप अपने आंसर मैच कर सकते हैं, या फिर मृणाल पटेल के जो आंसर की आएगी उससे मैच कर सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कि क्योंकि क्वेश्चन पेपर कॉम्प्लिकेटेड सा है तो मे बी तीन से चार क्वेश्चन आप एरर, मार्जिन ऑफ एरर मान के चलिए, हो सकता है कि वो गलत हो, आंसर की में ऑफिशियल में अलग आपको देखने को मिलेंगे, तो ये डिफरेंस हो सकता है। अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड Cut off की। मैंने पिछले साल एक्सपेक्ट किया था कि 85 टू 90 हो सकती है और 88 समथिंग के आसपास Cut off रही है, तो मैं इस बार भी 90 के आसपास Cut off हो सकती है, मे बी हाई पॉसिबिलिटी है। एग्जैक्ट नंबर मैं आपको मेंशन कर रहा हूँ 90 टू 92 जनरल, बाकी एज वाइज कैटेगरी वाइज आप इसको प्लस माइनस कर सकते हैं 2021 के कंपेयर में। तो 90 टू 92 ये मेरी एक तरीके से Cut off प्रिडिक्शन है, आप इससे एग्री और डिसएग्री हो सकते हैं। ओवरऑल पेपर कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा बहुत इजी, फिर मिक्स तरीके का और कंसेप्शनल क्लैरिटी वाला टॉपिक, पूरा का पूरा पेपर। अगर आप कंसेप्शनली क्लियर नहीं है तो इस पेपर में आपके लिए काफ़ी दिक्कतें हुई होंगी। तो फिलहाल मेरी तरफ से ये एक एनालिसिस है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। नहीं भी पसंद आए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप बेझिझक अपना ओपिनियन रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।